त्यार्थियों नमस्कार हम रितिकावे के अंतरगत मतिराम को पढ़ रहे हैं और मतिराम के जो दो हैं उन शंगारिक पदों को हमने पिछले कालांश में पढ़ा आज हम उसके आगे पदों को पढ़ रहे हैं जिसमें उन्होंने नीति और शंगार के पद भी लिखे हैं छटा पद हम आज पढ़ेंगे छटा पद हमने कल पढ़ लिया था आज हम सात्वा पद पढ़ेंगे जहां मतिराम के रहे हैं कि अब तेरो बसीवो इहां नहीं उचित मराल सकल सुखी पानी पगयो बंक भयो बंक मैटाल यानि यहां पर वो संदेश देना चाह रहे हैं मति शिक्षाएं देना चाह रहे हैं मतिराम और समाज की उसे सामाजिक्ता को भी प्रकट कर रहे हैं कि किस तरह से एक यदि व्यक्ति का सही समुचितादर नहीं होता है तो ऐसी इस्तिती में उसे वहां नहीं रहना चाहिए सज्जनों की वो प्रशन सा भी कर रहे हैं और दुरुजनों का जब प्रभाव बढ़ जाता है तो वहां पर रहना उचित नहीं इस बात को संकेत कर रहे हैं कि अब तेरो बसीवो यहां नहीं उचित मराल यानि हे हंस अब तेरा यहां बसना उचित नहीं है क्यों कि सकल सुखी पानी पगयो अब यहां पर पानी सुख गया है और जो तालाब है वो पंक मैं हो गया है कीचड से युक्त हो गया है मतलब क्या है इसका तो यहां पर वो सजन की प्रिशनसा कर रहे हैं और कह रहे हैं कि सजनों की प्रिशनसा करते हुए कहते हैं कि दुर्जनों की जब दुर्जना आए बढ़ जाये तो वहां से दूर रहने में ही ज़्यादा भलाई है तो हे हंसों अब तुम्हारा इस तालाब में रहना हुचित नहीं है क्योंकि तालाब का सारा पानी सूख गया और केवल कीचण मातर रह गया है इस कीचण में तुम्हें मोती मिल नहीं सकते अतर तुम्हारा रहना यहां ठीक नहीं है असंभव ही है देकिन यहां पर एक समा सोकती है यहां कभी संकेत उन सजनों को कर रहा है कि जब तुम्हारा संसार में जहां पर तुम्हारा मान सम्मान नहीं है तुम्हारे इस्तितिया अनुकूल नहीं है तुम्हारे लिए तुमारी इचित वस्तुवा भावनाएं भी वहाँ पर मिलना दूर है ऐसे स्तिती में तुम्हें वह ताल छोड़ देना चाहिए और ऐसे इस तल पर जाना चाहिए जहां पर तुमारी तुमारा मान और सम्मान बढ़े ठीक इससे मिलता हुआ दूसरा जो पद है वह भी निति करें कि नारी नेन को नीरारु तरुनी तीरु तंग बढ़त सरीत परिवार के गिरत एक ही संग वह कहता है पर परेम के हूद जड़ते हैं लेकिन यह भी सक्चाई है कि नारी के नेनों का जल और प्रेम जितने शक्रता से चड़ता है उतने ही शिक्रता से परिवार सही धर्ती पर गिरता है और यह प्रेम कभी-कभी तो दिखावटी भी होता है और अस्ताय भी होता है और निश्प्रभ भी होता है और एसी स्थती में प्रेम के आकर्षण में आपको शिक्रता से नहीं बढ़ना चाहिए तो नारी नेन को नीर नारी के नेनों का नीर और तरुनी का तीर ये दोनों ही एक साथ उंचे उड़ते हैं वो तिवरता से उंचे उड़ते हैं वो शिकर पहुंच जाते हैं बड़ा तसरित परिवार के गिरत एक संग और जब यह नीचे गिरते हैं तो यह तसरित परिवार म मिलेंगे यानि नदी में मिल जाते हैं आशर यह है कि वह सब विलब्त हो जाते हैं और गिरत एक ही संग यानि सभी को गिरा देते हैं तो कभी-कभी आपकी प्रतिष्टा की विपरीद भी काम हो जाता है तो आप देखेंगे इन दोनों पदों में पहले पद में तो सज्जनो अलंकार को देख सकते हैं साहिति के ब्रजभाशा इसमें है माधुरी गुन है और लक्षणा वेंजना दोनों ही शब्षक्तियों का प्रयोग किया है अगले पद देखो आप नवापद और कितने अच्छी माधुरता है और शब्दों का किस तरह से चैने इसको भी देखें आप किश्रम जलकन जलकन लगे अलकनी कलीत का पोल पलकनी रस चलीकन लगे ललकन लोचन लूल जलकन मतलब जलकने लगते हैं दिखाई देने लग जाते हैं और अलकनी का मतलब होता है गुम्राली जो लटे हैं जुल्फे हैं वो उनके लिए आया है और कलीत का मतलब सुन्दर क प्लक का मतलब गाल पलक कमान है यहांपर जो सुन्दरी औंकन है वो किस तरसे मतिराम करते हैं यहां पर संयोग शंगार का वरणन से जानाय का कि नक्सिक का सुन्दर और वर्णन करते हैं कवी कहरा है कि नायका की पलकों वोगा रस और पलके नायक को प्रेम पाश में बादने के लिए पर्याप्त है तो यह कहते हैं और खास्तोर से दर्वारी संस्तुति का जो प्रभाव उन पर है वो भी दिख रहा है कि दर्वारी संस्तुति के शंगारी विलासिता के अनुरूप शंगार समंधी रक्षनों का अजब निरूपन के दर्वारी संस्तुति कोमल काया की धनी नायका है उसके शरीर से परिश्रम के कारण शंग की जल्बुंदें चलकने लगे अर्था थोड़ा सा भी इवहर परिश्रम कर रही है तो उसके मात्य पर शंग की मुण congregation की बुंदें सिर्भा cidade काली गुम्राली लटे हैं जो सुंदर गालों पर उस पर टपकने लगी है अलकनी कलिद और उसके उपर सुंदर दिख रहे सुंदर गालों पर उसकी विश्रम की मूनी पसीने की भूने जलकन मोती की तरह चमक रही है और पलकनी रस चलकन लगे वह एसी लग रही है जल की बूने ऐसे चलकन लगी कि मानो रस की बूने चलक रही हो नाइका के इस सुंदर्य को देखकर किसी भी नायक के चंचल नेत्रों में नाइका को पाने की उमंग उत्पन हो जाती है यानि पानी रस चलकन लगे ललकन लोचन ल जो आखें हैं लल्चा जाती है ललकरन लोचनलोसंदर आखें उसकी और आकर्शिक हो जाती है दूसरे पढ़ में वह बता रहे हैं कि चंचलता तो चक्नीं की नहीन कहीं नजाई बनाई जिने चाहीं चाहिए चंचल महां चितो अचल अचल होई जाई यानि नाइका के नेत्र कि चंचल तक जितना वरणन करूं उतना कम पड़ जाता है चंचलता तो चखनी की कहीं नजाय बनाए यहनि मैं उसकी क्या वरणन कर सकता हूँ या संगी संयोग की अतिशियोक्ति है कि या किस तरह पर अक क्रश्ण के प्रेम में दूबी हुई एक नायका है और वो मुगदा नाईका वह किस तरह के हाव करती है उसका वर्णन है जो नंदलाल के रूप पर रिजी पर यह एक बार वनाई का अपनी सखह से कह रही है कि मैं एक बार क्रष्ण के प्रेम में इतनी डूबी इतनी डूबी कि वह अदमुन्दी आंखे न दें मुंदी प्रीतिया रहे इस मैं आखों को मुंती तो भी उसका प्रेम अश्रू गर्शा में प्रकड होता है और देखती तो से कश्न दिखाई देते हैं और अपने आखों को अदमुंदी रखना उच्छी समझा ताकि उसके प्री और प्रीतम उसकी आखों में समाए रहे और उसकी मल्यादा बनी रहे तो यहां इन ती लाल के रूप पर इसमें वक्ति उसमें यह भी माना जा सकता है मतिराम की भक्ति भी है लेकिन रूप आ सकती है प्रेम में किस तरह से मर्यादा और स्थाइत होता है यह आप इस तीसरे ग्यार्वे पद में देख सकते हैं दरबारी जीवन किस तरह से विलासी रहा होगा रि इसमें वेधर भी रीती आती है इसके लावानू प्रासिक्ता और दोहों की भावगत विश्यस्ता है सारी आपके हां पर इसमें दिखाई देती है हम शेश पदों को अगले का लांच में देखेंगे